मुद्रास्फीति। मुद्रास्फीति Inflation अर्थ यह होता है कि जब किसी अर्थव्यवस्था में सामान्य कीमत स्तर लगातार बढ़े और मुद्रा का मूल्य कम हो जाए। यह गणितीय आकलन पर आधारित एक अर्थशास्त्रीय अवधारणा है जिससे बाजार में मुद्रा का प्रसार व वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि या कमी की गणना की जाती है। उदाहरण के लिए 1990 में 100 रुपये में जितना सामान आता था, अगर 2000 में उसे खरीदने के लिए 200 रुपये व्यय करने पड़े हैं तो माना जाएगा कि मुद्रास्फीति शत प्रतिशत बढ़ गई। अगर अर्थव्यवस्था में कीमत कुछ समय के लिए बढ़ती है और फिर कम हो जाती है और फिर दोबारा बढ़ती है तो हम इसे मुद्रास्फीति नहीं कहेंगे। मुद्रास्फीति में तो सामान्य कीमत स्तर लगातार बढ़ना चाहिए। एक निश्चित आय वर्ग वाले लोगों पर मुद्रास्फीति का बुरा प्रभाव पड़ता है क्योंकि उसकी आय निश्चित होती है और जब कीमतें बढ़ती है तो उनकी क्रय शक्ति कम हो जाती है। इस प्रकार एक विकासशील अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति का बहुत भयंकर प्रभाव पड़ता है। मुद्रास्फीति समस्त अर्थशास्त्रीय शब्दों में संभवतः सर्वाधिक लोकप्रिय है, किंतु इसे परिभाषित करना एक कठिन कार्य है। विभिन्न विद्वानों ने इसकी भिन्न भिन्न परिभाषा दी है। बहुत कम माल के लिए बहुत अधिक धन की आपूर्ति हो जाने से इसका जन्म हो जाता है। माल या सेवा की आपूर्ति की तुलना में मांग अधिक हो जाने पर भी इसका जन्म ही जाता है। आपूर्ति में दोष, गत्यावरोध तथा ढांचागत असंतुलन के चलते भी मुद्रास्फीति पनपती है। सामान्य रूप से इसका अर्थ ये होगा कि ये बिना रुके बढ़ती दर से किसी दिए गए कालखंड में मूल्य स्तर की वृद्धि है जो भविष्य में और अधिक वृद्धि की संभावना को बढ़ाती है। भारत में मुद्रास्फीति का मापन थोक मूल्य सूचकांक होलसेल प्राइस इंडेक्स तथा औद्योगिक श्रमिक हेतु उपभोक्ता मूल्य सूचकांक कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स से होता है। मुद्रास्फीति के कारण। कारणात्मक रूप से मुद्रास्फीति के कई कारण हो सकते हैं। इन्हें मुख्य रूप से दो भागों में बांट सकते हैं। मांग कारक डिमांड पुल, मूल्य वृद्धि कारक कॉस्ट पुश। मांग कारक माल सेवा की मांग में वृद्धि से पैदा होते हैं, जबकि मूल्य वृद्धि कारक स्पष्टतः मूल्य वृद्धि अथवा माल सेवा की आपूर्ति में कमी से उत्पन्न होते हैं। मुद्रास्फीति के प्रभाव। मुद्रास्फीति के किसी अर्थव्यवस्था के आर्थिक क्षेत्र तथा अनार्थिक क्षेत्र पर निम्नलिखित प्रभाव पड़ते हैं। एक, निवेशकर्ता पर प्रभाव। निवेशकर्ता दो प्रकार के होते हैं। पहले प्रकार के निवेशकर्ता वे होते हैं जो सरकारी प्रतिभूतियों में निवेश करते हैं।
सरकारी प्रतिभूतियों से निश्चित आय प्राप्त होती है तथा दूसरे निवेशकर्ता वे होते हैं जो संयुक्त पूंजी कंपनियों के हिस्से खरीदते हैं। इनकी आय मुद्रास्फीति के होने पर बढ़ती है। मुद्रास्फीति से निवेशकर्ता के पहले वर्ग को नुकसान तथा दूसरे वर्ग को फायदा होगा। दो, निश्चित आय के वर्ग पर प्रभाव। निश्चित आय के वर्ग में वे सब लोग आते हैं जिनकी आय निश्चित होती है, जैसे श्रमिक, अध्यापक, बैंक कर्मचारी आदि। मुद्रास्फीति के कारण वस्तुओं तथा सेवाओं की कीमतें बढ़ती है, जिसका प्रभाव निश्चित आय वर्ग पर पड़ता है। इस प्रकार मुद्रास्फीति के कारण निश्चित आय वर्ग नुकसान उठाता है। तीन, कृषकों पर प्रभाव। मुद्रास्फीति का कृषक वर्ग पर अनुकूल प्रभाव पड़ता है क्योंकि कृषक वर्ग उत्पादन करता है तथा मुद्रास्फीति के दौरान उत्पादन की कीमतें बढ़ती है। इस प्रकार मुद्रास्फीति के दौरान कृषक वर्ग को लाभ मिलता है। चार, ऋणी और ऋणदाता पर प्रभाव। मुद्रास्फीति का ऋणदाता पर प्रतिकूल तथा ऋणी पर अनुकूल प्रभाव पड़ता है, क्योंकि जब ऋणदाता अपने रुपए किसी को उधार देता है तो मुद्रास्फीति होने के कारण उसके रुपए का मूल्य कम हो जाएगा। इस प्रकार ऋणदाता को मुद्रास्फीति से हानि तथा ऋणी को लाभ होता है। पाँच, बचत पर प्रभाव। मुद्रास्फीति का बचत पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है क्योंकि मुद्रास्फीति होने के कारण वस्तुओं पर किए जाने वाले व्यय में वृद्धि होती है। इससे बचत की संभावना कम हो जाएगी। दूसरी ओर मुद्रास्फीति से मुद्रा के मूल्य में कमी होगी और लोग बचत करना ही नहीं चाहेंगे। छह, भुगतान संतुलन पर प्रभाव। मुद्रास्फीति के समय वस्तुओं तथा सेवाओं के मूल्यों में वृद्धि होती है। इसके कारण हमारे निर्यात महंगे हो जाएंगे तथा आयात सस्ते हो जाएंगे। निर्यातों में कमी होगी तथा आयातों में वृद्धि होगी, जिसके कारण भुगतान संतुलन प्रतिकूल हो जाएगा। सात, सार्वजनिक ऋणों पर प्रभाव। मुद्रास्फीति के कारण सार्वजनिक ऋणों में वृद्धि हो जाती है क्योंकि जब कीमत स्तर में वृद्धि होती है तो सरकार को सार्वजनिक योजनाओं पर अपने व्यय को बढ़ाना पड़ता है। इस व्यय की पूर्ति के लिए सरकार जनता से ऋण लेती है। अतः मुद्रास्फीति के कारण सार्वजनिक ऋणों में वृद्धि होती है। आठ, करों पर प्रभाव। मुद्रास्फीति के कारण सरकार के सार्वजनिक व्यय में बहुत वृद्धि होती है। सरकार अपने व्यय की पूर्ति के लिए नए नए कर लगाती है तथा पुराने करों में वृद्धि करती है। इस प्रकार मुद्रास्फीति के कारण करों के भार में वृद्धि होती है। नौ, नैतिक प्रभाव। मुद्रास्फीति के कारण व्यापारी वर्ग लालच में अंधा हो जाता है और जमाखोरी, मुनाफाखोरी तथा मिलावट आदि का प्रयोग उत्पादन को बेचने में करते हैं। सरकारी कर्मचारी भ्रष्टाचार में लिप्त हो जाते हैं तथा व्यक्तियों में नैतिक मूल्यों का पतन होता है।
दस। उत्पादकों पर प्रभाव। मुद्रास्फीति के कारण उत्पादक तथा उद्यमी वर्ग को लाभ प्राप्त होता है, क्योंकि उत्पादक जिन वस्तुओं का उत्पादन करते हैं उनकी कीमतें बढ़ रही होता है तथा मजदूरी में भी वृद्धि कीमतों की तुलना में कम होती है। इस प्रकार मुद्रास्फीति से उद्यमी तथा उत्पादकों का फायदा होता है। विषय का अंत।